हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों अगर update के बाद आपके Free Fire में not responding का प्रॉब्लम आ रहा होगा तो इसके लिए मैं पहले भी वीडियो बनाया हुआ था, लेकिन उसमें बहुत सारे लोग कमेंट किए हुए हैं कि इससे समझ नहीं आया है, एक और वीडियो बना दीजिए। तो हाँ यार, वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया था क्योंकि उसमें मैं लो एंड डिवाइस के लिए भी बताया हुआ था, अच्छे मोबाइल के लिए भी बताया हुआ था, उसके बाद एमुलेटर के लिए भी बताया हुआ था। तो इसमें मैं एक तरीका आपको बताऊँगा जो उसी में बताया हुआ वैसे ही तरीका रहेगा। और साथ ही में उसमें यह भी कमेंट आया है कि जो तरीका मैं बताया हुआ था उससे बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम तो सॉल्व हुआ है, लेकिन एक दो दिन बाद उसमें से कुछ लोगों का प्रॉब्लम फिर से होने लगा है, तो उसको कैसे सॉल्व करना है उसके बारे में भी यह वीडियो रहेगा। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लीजिएगा। इसमें मैं सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका आपको बताऊंगा जो सबसे ज़्यादा चांस रहेगा जिससे सॉल्व होने का, वही बताऊंगा, ठीक है। और गाइस आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा आप सभी का, मैं सबसे सरल तरीका बताता हूँ जिससे सबसे ज़्यादा चांस है आपका प्रॉब्लम सॉल्व होने का। तो इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है दोस्तों, आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। मैं सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, ठीक है। आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, जैसा बता रहा हूँ वैसे ही आपको करना है। मैं लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, लेकिन लिंक से कई बार नहीं आ पाते हैं, इसीलिए मैं ऐसे ही दिखा रहा हूँ आपको। वीडियो को एक बार पूरा देख लेना है। क्रोम ब्राउज़र सर्च करने के बाद इसमें आपको लिखना है Free Fire APK, इसको आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको APK प्योर नाम से वेबसाइट दिखेगा, इसको आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर गरीना इंटरनेशनल आई प्राइवेट लिखा हुआ है डाउनलोड के ऊपर में, इसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर Garena Free Fire fourth anniversary लिखा हुआ है, उसमें आपको चले जाना है। इसके नाम पे आपको ध्यान नहीं देना है, वर्जन देख लीजिए 1.65.1 लिखा है, ठीक है। तो आपको नाम और इमेज ये सबको ध्यान नहीं देना है। उसमें आप जब क्लिक कर लेंगे उसके बाद आपको नीचे आना है, इसको भी आपको डाउनलोड नहीं करना है, सिर्फ नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर 1.65.1 लिखा हुआ है, दो वेरिएंट इसका दिखाई दे रहा है, इसको आपको क्लिक कर लेना है। और ये ऑफिशियल एप्लीकेशन ही है, इसमें बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि इससे हम लोग का आईडी बैन तो नहीं होगा, हम लोग का आईडी हैक तो नहीं होगा, ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ऐसा कुछ भी मैं अपने चैनल पर नहीं बताऊँगा जिससे आप सभी का नुकसान हो, तो इससे कोई भी आपका नुकसान नहीं होगा, इसको आप ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग के सामने दो वेरिएंट यहाँ पर खुल करके आएगा, तो एकदम आसानी से बता रहा हूँ यार, इतना को तो आप समझ ही जाओगे। तो इसको इसमें से जो वेरिएंट दिखाई दे रहा है तो ऊपर वाला आपको नहीं करना है, ठीक है, जिसमें 64 लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए 64 लिखा हुआ है, इस वाले को आपको नहीं करना है। पहले आपको ट्राई करना है V7A लिखा हुआ है उसको, नीचे वाले को आपको ट्राई करना है। ये प्रॉब्लम अधिकतर आ रहा है redmi का Note 3 जो है उसमें आ रहा है, और वीवो के मोबाइल, ओप्पो के मोबाइल, ये सभी में आ रहा है ज़्यादातर, कमेंट में मैं देखा हूँ। तो आपको V7A लिखा है, इस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है, ठीक है। इसको आपको डाउनलोड कर लेना है, यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, तो इसको सिंपली आपको कंप्लीट डाउनलोड कर लेना है। इसमें आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये डाउनलोड होने लगेगा, यहाँ पर आ गया और उसके बाद नीचे में ऑप्शन आ जाएगा और ये डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है। तो इसको मैं अभी कैंसिल कर देता हूँ यहाँ पर से। अब इसको कंप्लीट आपको डाउनलोड कर लेना है, आपको ध्यान रखना है बत्तीस बीट ही करना है, V7A लिखा हुआ है यही है 32 bit, तो इसी को आपको एक बार ट्राई करना है। इसको डाउनलोड कंप्लीट कर लेने के बाद आपको अपने होम स्क्रीन पे आ जाना है, पूरा क्लोज कर देना है ब्राउज़र को। डाउनलोड होने के बाद आपके में जो Free Fire पहले से रहेगा उसको आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा, इसको आपको डिलीट करना है, ठीक है। डिलीट करने के बाद मैं इसको इंस्टॉल कैसे करना है उस वीडियो में बताया हुआ हूँ, उसमें अच्छे से बताया हूँ, तो उसको भी आप ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद आपको ए पी के प्योर का एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन कैसे डाउनलोड करना है गूगल में आप सर्च करके इसको कर सकते हैं। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर एप्लीकेशन में ऊपर में थ्री लाइन दिखाई देगा, उसमें आपको क्लिक करना है। इसमें जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आएगा, इसको आपको स्लाइड करना है। स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर X A P K oblique A P K लिखा हुआ है, इसमें आपको चले जाना है। इसके अंदर आएंगे तो आपके मोबाइल में जितना एक्स ए पी के है वो सभी दिखाई देगा। तो इसमें से जिसको भी आप इंस्टॉल करना चाहते हैं, जैसे 32 बिट वाला जो भी यहाँ पर दिखाई देगा, जैसे कि यही मैं डाउनलोड किया हुआ हूँ, तो इसमें इंस्टॉल के बटन पे आपको क्लिक करना है। इंस्टॉल के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। तो आपको इंस्टॉल कर लेना है, यहाँ पर कुछ परमिशन मांगेगा और इंस्टॉल हो जाएगा ये। अगर ए पी के प्योर के थ्रू आपके में इंस्टॉल नहीं हो रहा है तो एक्स ए पी के इंस्टॉलर आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, इसको आप प्ले स्टोर से कर सकते हैं। और इसमें से इंस्टॉल पैकेज वाले ऑप्शन को ऑन कर लेना है और यहाँ पर स्टोरेज का परमिशन वाले को ऑन कर लेना है। उसके बाद install dot X A P K file लिखा हुआ है, उसको क्लिक करना है। ऑटोमेटिकली सर्च में क्लिक करना है। उसके बाद आप जो डाउनलोड किए हो एक्स ए पी के वो सभी आपके मोबाइल में दिखाई देने लगेगा। तो जो जो दिखाई दे रहा है, जिसको आप 32 बिट वाला भी डाउनलोड किए हो उसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो इसको इंस्टॉल करेंगे आपका problem solve हो जाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा चांसेस है आपका problem solve हो जाएगा। लो एंड डिवाइस है तब भी से सॉल्व हो जाएगा, अच्छा मोबाइल है तब भी से सॉल्व हो जाएगा। तो यही सबसे ज़्यादा चांसेस था और यही सबसे ज़्यादा सरल तरीका है। इससे ज़्यादा सरल तो मैं भी नहीं बता सकता, जितना ज़्यादा पॉसिबल था उतना अच्छे से मैं आप सभी को बताया हूँ। अब बात कर लेते हैं जिनके में ये problem solve हो चुका है, उसके बाद फिर से आपके में प्रॉब्लम आने लगा है। तो देखो यार, इस बार का जो Free Fire update आया है वो ज़्यादा स्टेबल नहीं है, वो बहुत सारे मोबाइल में प्रॉब्लम कर रहा है। तो आपको क्या करना है, कुछ दिन अपने प्रॉब्लम के साथ आपको खेलना पड़ेगा। जो 32 बिट वाला है उसमें अगर आपको दोबारा प्रॉब्लम आ रहा है तो बहुत कम ही प्रॉब्लम आएगा। मतलब अगर आप नया इंस्टॉल किए हो तो एक से दो दिन में एक बार प्रॉब्लम आएगा। तो आपको क्या करना है, अपना Free Fire खेलते होंगे तो Free Fire को आपको ओपन कर लेना है और इसमें का जो कस्टम एच यू डी है उसको आपको सेव कर लेना है अपने आईडी में। उसको कैसे करते हैं वो तो आपको पता ही होगा। सेव करने कर लेना है और इसमें जो एक्सपेंशन पैक होता है उसको कुछ दिन आपको नहीं रखना है एक्सपेंशन पैक। फिर जब भी आपके में प्रॉब्लम आएगा आपको Free Fire को लॉन्ग टैप करना है, ऐप इन्फो पे चले जाना है। ऐप इन्फो पे जाने के बाद आपको यहाँ पर क्लियर डेटा का ऑप्शन मिलेगा, उसको आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद क्लियर केस और क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करना है और ओके पे आपको क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा, जब मैं ट्रिक बताया था आपको, जिस दिन मैं इंस्टॉल किए करवाया था 32 बिट वाला, तो नया एप्लीकेशन आया तो वैसे ही ये बन जाएगा। तो फिर से आपके में एक दो दिन प्रॉब्लम नहीं करेगा, तो एक दो दिन आप अच्छे से खेल पाएंगे, क्रैश नहीं होगा Free Fire. और जब भी ये क्रैश होगा फिर से वही काम करना है आपको, इसको क्लियर डेटा कर लेना है। एच यू डी इसीलिए मैं सेव करने के लिए बोला था ताकि उसमें से आप अपलोड डाउनलोड कर पाओ, आपको एच यू डी बार बार बनाने की जरूरत ना पड़े। क्लियर डेटा करोगे तो वो भी उड़ जाएगा। और एक्सपेंशन पे कुछ दिन मत रखो और Free Fire का बहुत जल्दी अच्छा वाला वर्जन आ जाएगा, इसके लिए update आ जाएगा। क्योंकि Free Fire से मैं बात भी किया हुआ हूँ तो उन लोग बोले हैं कि ऐसा क्रैश हो रहा है तो कुछ दिनों में सॉल्व हो जाएगा।
और बहुत सारे लोग उनको कमेंट भी किए हैं, मेल भी किए हैं, तो बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा, उसका टेंशन मत लो। कुछ दिनों तक ऐसे ही आप काम चलाओ, आपका काम बन जाएगा। सो आई होप गाइस इस वीडियो से आप समझ पाए होंगे और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। Thank you.